मारेम क्रास जैसे कि आम ने लेवल ऑफ एक्सरिशन स्टड़ी किया था तो उसमें फॉस्ट लेवल्स अब ने कर लिये थे ठीक है और इसके बाद आज जो आपका थर्ड फॉर लेवल है वह बिस्कूस करेंगे थर्ड लेवल में आप दिखेंगे और ऑर फॉर जो आपका वह और टीशु लेवल है वो ठीशू लेवल है एंणित कर लु लेड इसे स्यूंब्स होताता है जब viral । बनाते हैं। बनाते हैं तो अब आपको बा अपसेंबल होते हैं, तो बनाते हैं। जब सबसे पहरे हम और्गनल्स की रेफिनेशन देख लें। कि इन और्गन, और्गनल्स और्ड अपसम्पै रॉछल्ड है, फॉर्छफ ज्ब डीश्चर रहें। और unit of life बनता और that unit of life is called a cell, उसको हम कहते हैं, cell कहते हैं, ठीक है, और एक cell form हो जाता है, जो एक living organism का structure है, ठीक है, आप देखें कि जो आप each type of organal, organal है, is a specialized to perform a special type of functions, ठीक है, specialized organal, special type of the functions perform करेंगे, for example, अगर हम देखते हैं कि mitochondria, mitochondria will be responsible for the cellular respiration, ठीक है, इसी तरह से अगर हम specialized, देखें, specialization of ribosomes देखें, तो ribosomes is a responsible for the respiration, sorry, protein synthesized, ठीक है, यह किसके लिए responsible है, for the protein synthesized, understand, यह आपको यहां तक समझा आगया, इसके बाद आगर मैं आपको बता हूँ कि अगर हम prokrotic cells की बाग करते हैं, prokrotic cells, वो cells होते हैं, जो single cells पर consist करते हैं, ठीक है, उसके बाद अगर हम देखें, कि in case of smooth fungi, फिंजाई और कुछ आपके all animals and all plants हैं, यह जो हैं basically multicellular हैं, और they consist of the trillions of cells, यह क्या है, they consist of the trillions of cells, जैसे इंसान है, human being है, वो भी trillions of cells, से मिलकर ही बना हुए, ठीक है, इसके तो multicellular के अंदर, जो हैं, multicellular organism में, जो similar cells हैं, ठीक है, performing the similar functions, ठीक है, they perform, same tissues, मिलकर है, वो same functions करते हैं, और यह group of, जो आपका cells होगा, that is called, tissue, इसको हम क्या कहते हैं, tissue कहते हैं, अब tissue के अगर हम definition देखते हैं, कि tissue की definition कहा है, क्या है, वो आपने यहां से करने, कि we can define a tissue as a group of a similar type of a, क्या है, specialized for the performance of the common functions, ठीक है, यह इसकी definition होगी, अगर हम इसकी example देखें, जी, tissue level की definition के बाद, देखें, आपको मैंने definition बता दी, कि same type of, जो मिलके, cells जो है, वो एक तरह से function perform करेंगे, तो इनको हम क्या कहेंगे, आपको tissue कह देखेंगे, ठीक है, उसकी बाद, अगर हम कहेंगे, इसमें अगर, एकसामपल से एक्जामपल में डिशमेड में डिशी लेवल्स में, इप्रिभिर गिजामपल से डिखते है, आपकी बादिर्म अपकी आपकी Cordpro19 fatty endless tissue होते हैं, भावत क्योंस झी पैडटाव कpoweredäg च्शू जोलेशते हैं जोडिकेड में डिएस झीन और उनकी functions को भी अच्छी तरह से आपने लान करना, thank you.